Hello friends, मैं हूं suresh kumar sharma और एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। ये तो आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि बिना aadhaar card के किसी को भी sim card नहीं मिलता। ऐसे में कुछ फ्रॉड करने वाले लोग आपके aadhaar card की कहीं से डिटेल निकालकर आपके aadhaar card का इस्तेमाल कर कर sim card खरीद लेते हैं। ऐसे में अगर वो आपके नंबर का गलत इस्तेमाल करते हैं तो उसकी सारी जिम्मेदारी आपके ऊपर आ जाती है। कई बार तो बहुत सारे भोले भाले लोग ऐसे होते हैं जिन्हें ये जानकारी ही नहीं होती है कि उनके नाम पर कितने sim चल रहे हैं। आपको इसी परेशानी से बचाने के लिए dot यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ telecommunication ने एक नई सर्विस शुरू की है, जिसके द्वारा आप अपने घर पर बैठकर केवल एक क्लिक कर कर अपने मोबाइल फ़ोन से ही आसानी से ये चेक कर सकेंगे कि आपके aadhaar card के साथ कितने मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड हैं, यानी कि आपके नाम से कितने नंबर चल रहे हैं। और जो भी नंबर आपके नाम से चल रहे हैं उनमें से अगर आपको लगता है कि कोई नंबर आप इस्तेमाल नहीं करते हैं, वो नंबर आपका नहीं है, तो आप केवल एक क्लिक कर कर उसकी रिपोर्ट कर सकते हैं और उसके बाद वो मोबाइल नंबर आपके नाम के साथ से हटा दिया जाएगा और वो मोबाइल नंबर जो भी व्यक्ति यूज कर रहा होगा उनसे उसका aadhaar card लिंक कराने के लिए कहा जाएगा। अगर वो उस नंबर के साथ अपना aadhaar card लिंक नहीं कराता है तो उस मोबाइल नंबर को परमानेंटली बंद कर दिया जाएगा। तो आइए जानते हैं कि आप किस तरीके से इस portal पर जाकर केवल एक क्लिक कर कर ये चेक कर सकते हैं कि आपके नाम से कितने मोबाइल नंबर चल रहे हैं। इसके लिए आप अपने मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर या लैपटॉप में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। क्रोम ब्राउज़र के सर्च बॉक्स में आपने टाइप करना है T A F C O P dot E G T E L E C O M dot G O V dot in. इसे टाइप कर कर जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर T A F C O P का न्यू portal ओपन हो जाएगा। T A F C O P यानी कि telecom analytics for fraud management and consumer protection portal. यही वो portal है जिस portal से आप ये चेक कर सकते हैं कि आपके नाम से पूरे देश भर में कितने मोबाइल नंबर चल रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक व्यक्ति एक aadhaar card से अठारह sim कनेक्शन से ज़्यादा नहीं ले सकता, परंतु T A F C O P portal पर यह जानकारी दी गई है कि यदि किसी व्यक्ति के नाम पर नौ से अधिक sim कनेक्शन होते हैं तो उन्हें एक एस एम एस भेजकर यानी कि एक नोटिफिकेशन भेजकर यह सूचना दी जाती है कि आपके नाम से नौ से अधिक sim कनेक्शन चल रहे हैं। और जिन सब्सक्राइबर्स के नाम पर नौ से अधिक sim कनेक्शन चल रहे होते हैं वो उन नोटिफिकेशन के बाद आवश्यक कार्रवाई करने के लिए portal पर लिंक पर क्लिक कर कर उचित कार्रवाई कर सकते हैं ताकि वो कल को किसी बड़ी मुसीबत में ना फंस जाएं। तो आइए जानते हैं कि आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं कि आपके नाम पर कितने sim कनेक्शन चल रहे हैं। तो आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। जिस तरीके से हम यहाँ पर अपना एक मोबाइल नंबर टाइप कर रहे हैं, नीचे यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट ओ टी पी का बटन दिखाई देगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपने जो मोबाइल नंबर डाला है इस पर एक वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओ टी पी सेंड किया गया है। उस ओ टी पी को आपको इस बॉक्स के अंदर इस तरीके से टाइप कर देना है।
और नीचे दिए गए वैलिडेट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकेंगे कि list of mobile numbers registered on your I Ds, यानी कि आपकी आईडी के साथ में कितने मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड हैं। तो हमने जो मोबाइल नंबर यहाँ पर अपना डाला है, तो हमारे इस मोबाइल नंबर के साथ में जो भी हमारी आईडी लिंक है उस आईडी के साथ में यहाँ पर तीन मोबाइल नंबर शो कर रहा है। यानी कि हमारा जो aadhaar card हमने दिया हुआ है इस मोबाइल नंबर के साथ में, उस aadhaar card के साथ में तीन मोबाइल नंबर चल रहे हैं और वो तीन मोबाइल नंबर यहाँ पर दिखा रहा है। इस तरीके से आप जो भी मोबाइल नंबर डालेंगे वो मोबाइल नंबर जिस aadhaar card जिस आईडी के साथ में रजिस्टर्ड होगा उस आईडी के साथ में जितने भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होंगे वो सारे के सारे इस तरीके से यहाँ पर शो कर जाएंगे। जिस तरीके से हमारी आईडी के साथ में यहाँ पर तीन मोबाइल नंबर शो कर रहे हैं। अब यहाँ पर आपके सामने जितने भी नंबर शो कर रहे होंगे, अगर आपको लगता है कि ये सारे के सारे नंबर आपने ही अपनी आईडी के साथ में रजिस्टर किए हुए हैं और आप इन सारे नंबर का इस्तेमाल करते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। अगर आपको लगता है इनमें से कोई एक नंबर ऐसा है जिस नंबर का इस्तेमाल आप नहीं करते हैं तो उस नंबर के सामने आपको इस तरीके से टिक लगा देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल रहे हैं। पहला है this is not my, यानी कि ये मोबाइल नंबर मेरा नहीं है, आपको इस पर क्लिक करना है। और दूसरा है not required, यानी कि ये मोबाइल नंबर तो मेरा है लेकिन मुझे अब इस मोबाइल नंबर की ज़रूरत नहीं है, मैं इस मोबाइल नंबर को बंद कर चुका हूँ, तो आपको सेकंड वाले को क्लिक करना है। तीसरा है रिक्वायर्ड, आपको इसकी ज़रूरत है। अब मान लीजिए कि ये मोबाइल नंबर आपका नहीं है तो आपको यहाँ पर this is not my पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से आपको रिपोर्ट पर क्लिक कर देना है, तो आपकी रिक्वेस्ट trai के पास चली जाएगी। आपको यहाँ पर एक रिक्वेस्ट नंबर भी दे दिया जाएगा, जिस नंबर को आप कहीं पर नोट कर कर रख लीजिए। जब भी आपको इस रिक्वेस्ट को ट्रैक करना हो या फिर आपको इस रिक्वेस्ट को कैंसिल करना हो तो यहाँ पर आपको वो रिक्वेस्ट नंबर डालकर ट्रैक कैंसिल पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो trai ने आपकी इस रिक्वेस्ट के ऊपर क्या एक्शन लिया है उसका स्टेटस आपके सामने खुलकर आ जाएगा। अगर आपने रिक्वेस्ट कैंसिल करनी हो तो आप कैंसिल पर क्लिक कर कर इसे कैंसिल कर सकेंगे। आपको वीडियो में चलते चलते एक ज़रूरी जानकारी ये भी दे दें कि अभी ये T A F C O P का नया portal लॉन्च हुआ है। इस portal के अंदर धीरे धीरे सारे राज्यों के और सभी के मोबाइल नंबर को ऐड किया जा रहा है। अभी फ़िलहाल यहाँ पर तेलंगाना और आंध्र प्रदेश को ही ऐड किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है। तो धीरे धीरे सभी राज्यों के और सभी के मोबाइल नंबर को यहाँ पर ऐड किया जा रहा है। आपका यदि मोबाइल नंबर यहाँ पर डालने के बाद कोई भी स्टेटस शो नहीं करता है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। कुछ दिन में इस portal के ऊपर डाटा अपडेट कर दिया जाएगा और धीरे धीरे सभी जगह के मोबाइल नंबर्स को यहाँ पर ऐड कर दिया जाएगा। उसके बाद आप जब भी अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालकर रिक्वेस्ट ओ टी पी पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आ जाएगा। उसके बाद आप यहाँ से चेक कर सकेंगे कि आपके नाम से कितने मोबाइल नंबर चल रहे हैं। अगर आपका कोई भी मोबाइल नंबर नहीं है तो उसे आप यहाँ से रिपोर्ट कर कर हटवा भी सकेंगे। मैंने जो यहाँ पर मोबाइल नंबर डाला था वो मेरा दिल्ली का मोबाइल नंबर था, तो मैंने उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर डालकर रिक्वेस्ट ओ टी पी पर क्लिक किया तो मेरे मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आ गया और ये portal ओपन हो गया।
अगर मैं एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर अपने दोस्त का यूपी यानी उत्तर प्रदेश का मोबाइल नंबर यहाँ पर डालकर रिक्वेस्ट ओ टी पी पर क्लिक करूँ तो आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश का मोबाइल नंबर डालने पर यहाँ पर ऊपर लिखा आ रहा है hello users, currently data for your location operator is not available और नीचे लिखा है स्टे ट्यून। तो इस portal पर मोबाइल नंबर डालने के बाद यदि आपका भी डाटा शो नहीं करता है तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप कुछ दिन के बाद दोबारा यहाँ पर आकर अपना मोबाइल नंबर डालकर ट्राई करें, उसके बाद आप देखेंगे कि आपका यहाँ पर डाटा ओपन हो जाएगा और आपके आईडी के साथ में जितने भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होंगे, जितने भी आपके नाम से मोबाइल नंबर चल रहे हैं, वो सारे के सारे यहाँ पर शो कर जाएंगे। जो भी मोबाइल नंबर आपको लगता है कि आप यूज नहीं करते हैं या फिर वो मोबाइल नंबर आपका नहीं है तो आप उसकी रिपोर्ट कर सकेंगे। आपको telecom analytics for fraud management and consumer protection का ये portal कैसा लगा हमें नीचे कमेंट कर कर जरूर बताएं।
I hope friend ये वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल रहा होगा। यदि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर। aadhaar card से रिलेटेड और ज़्यादा बेहतरीन वीडियोस के लिए आप हमारी aadhaar card की प्लेलिस्ट भी जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बराबर में बेल का आइकॉन है उसे भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस चैनल पर कोई नया वीडियो अपलोड करे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। यदि चैनल सब्सक्राइब किया हुआ तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।